one methyl ethylene oxide when treated with an excess of hbr produces तो आपके पास hypoxid जैसा कुछ दे रखा है hypoxid पे आपको excess of hbr reaction कराने हैं जब तक भी hbr react करेगा तब तक उसे react कराते जाओ कराते जाओ epoxide बना लेते हैं जो इसने दिया आपको one methyl ethylene oxide HbR से reaction कराऊ सबसे पहले HbR का जो H plus iron है वो इसको protonate करेगा तो मैं ऐसा कहूँ कि यह जो lone pair है यह lone pair इस hydrogen को उठाएंगे यह BR निकल जाएगा और यह protonate हो जाएगा positive हा गया अभी जो पहले step सो जो BR माइनस निकला था वो अपना काम करेगा BR माइनस अब इस पर attack करेगा हम बोलते थे epoxide की cleavage हम लोग पढ़ते हैं जब acidic medium में होगी तो more hindered side से attack करेगा basic या neutral medium में होगी तो less hindered side से attack करेगा तो अभी acidic में हो रहा है इसलिए आपका BR माइनस यह more hindered side से attack कर रहा है अगर यही रियाशन आपकी basic में होती तो इधर जाके attack होता less hindered side ऐसा करने से एक BR यहां जुड़ गया एक OH उपर जुड़ गया फिर आपको कह रहा है excess of HBR तो इसलिए एक बहुरा HBR से रियाशन करायाते हैं फिर से protonation हो जाएगा OH का ऐसा करने से BR यहां जुड़ा protonation हो जाएगा और यह BR बना देगा मैं directly कर दूँ कि OH को हटके BR लग जाएगा ऐसा आपको दिख रहा है option number option number 4 में answer should be your option 4